ओम वंदे गोमातरम मित्रों, स्वास्थ्य रक्षा से DavamuktBharat का उद्देश्य लिए स्वदेशी चिकित्सक PrabhaBhartiy आप सबका स्वागत करती है। मित्रों, जब किसी को पता चलता है कि Cholesterol बढ़ रहा है, नसों में Cholesterol जम रहा है, तो सबसे पहला एक भय उसके मन में आता है कि हाय कहीं मुझे हार्ट अटैक ना हो जाए। और ऐसी स्थिति में वो दवाइयाँ भी खाते हैं, होम रेमेडीज़ भी अपनाते हैं और फिर भी कई बार तनाव कम नहीं होता, चिंता कम नहीं होती। और ऐसी स्थिति में क्या होता है, दो तीन साल के अंदर ही दवाइयाँ खाते खाते नए रोग भी लग जाते हैं और डर बढ़ता चला जाता है, रोग भी बढ़ते हैं, डर भी बढ़ता है। मित्रों, आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि Cholesterol के इसके अलावा और क्या-क्या रूप होते हैं, इससे और क्या-क्या समस्याएं आती हैं, उसके अलावा Cholesterol क्या करता है, ये बनता कैसे है, और यदि आप इसके आरंभिक लक्षण जो होते हैं, Symptoms जो होते हैं, जो संकेत बताते हैं, जिससे पता चलता है कि बॉडी में Cholesterol बढ़ रहा है, वहीं से इसका यदि रोकथाम कर दो ना तो समस्या आगे बढ़े ही नहीं। इसलिए मित्रों, आयुर्वेद में एक बात कही गई है कि रोग और शत्रु इनको कभी भी छोटा नहीं समझना चाहिए, क्योंकि ये अवसर पाकर कब बड़े और विकराल रूप ले लें पता नहीं चलता और हमारे विनाश का कारण बन जाते हैं। इसलिए छोटे पे समाधान करो। तो इसमें हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। यदि आपको समस्या बढ़ भी गई है तो भी आपको समाधान कैसे करना है हम आपको बता देंगे, क्योंकि दवाइयों से समाधान होते तो अभी तक आप ठीक होते नहीं होता, इसलिए आप ठीक नहीं हो पा रहे हो। इसलिए कृपा करके हमारे सभी निर्देशों को ध्यान से सुनिएगा, निर्देशित सभी वीडियो देखिएगा, तो आपको इस समस्या से जड़ से समाधान मिल जाएगा। अब आपको बता दूं सबसे पहले कि हमारे शरीर में काम क्या करते हैं, निर्माण कैसे, तो कहाँ बनता है। मित्रों, हमारा लीवर जो है ना, हम जो खाते पीते, हम जो सोच विचार रखते हैं ना, उसी आधार पर हमारे लीवर में एक पदार्थ बनता है जिसे लिपिड के नाम से भी जाना जाता है, और ये एक मोम जैसा पदार्थ होता है। मोम यानी कि लुब्रिकेंट, यानी कि जो चिकनापन लिए होता है, और इसको देशी भाषा में चिकनाई कहते हैं। और ये अच्छा बनता है तो इसको गुड Cholesterol और ख़राब बनता है तो बैड Cholesterol, इनके एलडीएल और एचडीएल के नाम से हम इसको जानते हैं, इस नाम से ये जाने जाते हैं। अब होता क्या है मित्रों, यदि एलडीएल मतलब लो डेंसिटी Cholesterol बना है, यानी कि जो खराब Cholesterol बनता है वही हमारे शरीर के लिए हानिकारक होता है। जब अच्छा Cholesterol बनता है ना मित्रों, ये हमारे शरीर में क्या करता है कि हमारे शरीर के जोड़ों को, हमारे सभी अंगों को फ्लेक्सिबल बना के रखता है। जैसे हम मूवमेंट करते हैं, चबाते हैं, बोलते हैं, जो सब हिलता है ना, उंगलियां मूवमेंट करिए, हमारे फेफड़े जो सांस लेते हैं, जो फूलते हैं, जो पिचकते हैं, ये सब जो है ना मित्रों, इनमें फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए। और फ्लेक्सिबिलिटी तभी आएगी जब ये मोम जैसा पदार्थ, ये चिकनापन सही तरीके से काम करेगा। किंतु जब हम खराब चीज़ें खाते हैं, खराब सोच रखते हैं, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि ये खराब Cholesterol बनने लग जाता है, ये हमारे शरीर के लिए हानिकारक होता है। अब जब ये खराब Cholesterol बनता है ना मित्रों, ये हमारे हार्ट के जो हमारी नसें हैं उनमें भी जमता है। उसके अलावा वेरिकोज वेंस का भी एक कारण बनता है, जो पैरों में, हाथों में कहीं या कभी-कभी किसी को ये लिंग, ये क्या कहते हैं, अंडकोश पे भी हो जाती है, क्योंकि मेरे पास इस पे भी प्रश्न आए हैं तो वहाँ भी हो जाता है। उसके अलावा मित्रों, इससे जैसे हमारे जोड़ है ना, आपने देखा होगा जोड़ों में कभी-कभी किसी किसी को सूजन आ जाती है, तो यूरिक एसिड के रूप में जोड़ों में भी जम जाता है। और जब हमारी नसों में जमता है ना, तो क्या होता है, जो उसमें ब्लड वेंस जो होती है ना, उसमें खून जाने का रास्ता पतला हो जाता है। तो जितना ब्लड सर्कुलेशन होना चाहिए ना, उतनी सही मात्रा में ब्लड सर्कुलेशन नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से अंगों में कहीं भी पीड़ा या कोई गांठ जैसा बनना भी आरंभ हो जाता है। और ये सारे के सारे Cholesterol, जिसे हम खराब Cholesterol के नाम से जानते हैं, उसी के कारण से होता है। अब ये बनता कैसे, उसको थोड़ा और समझ लीजिए। जो Cholesterol बनता है वो बनता कैसे, तो इसको समझना बहुत ज़रूरी है। इसको समझे बिना आप इस पूरे विषय को नहीं समझ पाओगे। मित्रों, हमारा जो खान पान होता है, हम जैसा भोजन करते हैं, हमारे यहाँ पहले चलता था घानी का तेल। घानी का तेल सरसों का भी होता है, क्योंकि सरसों के तेल को ही लोग, लोग घानी के तेल के रूप में जानते हैं। नहीं, उसके अलावा नारियल का तेल भी घानी का होता है। मतलब जो बिना इलेक्ट्रिक के और बिना किसी धातु की सहायता के केवल लकड़ी के उससे निकाला जाए, लकड़ी का जो सांचा होता है ना उससे निकाला जाए, उसको कच्ची घानी का तेल कहा जाता है। और कच्ची घानी का तेल जो है ना मित्रों, वो Cholesterol फ्री होता है। किंतु कुछ समय पहले, करीब 25-30 साल पहले कहानी चली रिफाइंड तेल की, और रिफाइंड तेल की कहानी जब से चल रही है तब से हमने देखा है Cholesterol, ये सारी समस्याएं बहुत अधिक मात्रा में बढ़ती जा रही हैं और ये उसी का कारण होता है। तो यदि आप कच्ची घानी का तेल खाते हैं, आप घी खाते हैं, तो आपको Cholesterol की समस्या नहीं आएगी। और दूसरी बात मित्रों, यदि पेट साफ होता है तो हमारे के बॉडी के जो टॉक्सिन्स हैं वो सब निकलते रहते हैं, और जब टॉक्सिन्स निकल जाएंगे तो आपके बॉडी में जो कचरा नहीं बनता है उससे Cholesterol, मतलब अच्छा Cholesterol बनता है, उससे खराब Cholesterol नहीं बनता। उसके अलावा एक बात और बता दूं मित्रों कि कभी-कभी क्या होता है, हमारी जो सोच विचार होती है वो भी गड़बड़ करती है। सोच विचार कैसे गड़बड़ करती है, आपने सुना होगा कि हमारे हार्मोन्स रिलीज होते हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड से हमारे हार्मोन्स रिलीज होते हैं और ये हमारे पूरे बॉडी में फैलते हैं, हमारे पूरे बॉडी को चलाते हैं। अब इसको आप थोड़ा सा अच्छे से समझ लीजिए। हार्मोन्स भी गुड और बैड होते हैं, अच्छे और बुरे हार्मोन्स होते हैं। जब अच्छे हार्मोन्स रिलीज होते हैं ना मित्रों, तो उसमें अच्छा Cholesterol बनता है, और बुरे हार्मोन्स रिलीज होते हैं तो बुरा Cholesterol बनता है। और आपको बता दूं, हमारी सोच कैसी है, हमारे विचार कैसे है, हमारी समझ कैसी है और हम कितने पॉजिटिव हैं, उस पर डिपेंड करता है कि हमारा Cholesterol कैसा बनेगा, यानी कि हमारे हार्मोन्स कैसे बनेंगे, उसी पर ये डिपेंड करता है। तो मैंने आपको बता दिया कहाँ कहाँ से बनता है और कैसे इसकी सहायता होती है और कैसे इस बॉडी में निर्माण होता है। अब आपको बता दूं मित्रों, मन से जब चिंतन करते हैं ना, उससे बड़ा विष कुछ नहीं होता है। क्योंकि आपने समझा होगा, देखा होगा कि अपने घर में एक आदमी आराम से बैठा और बैठे बैठे उसके विचार ना जाने कहाँ चले गए और हार्ट अटैक हो गया। होता है ना ऐसा। तो कभी-कभी आपकी जो विचारधारा है ना, वो आपकी अच्छे से अच्छे भोजन को भी विष बना सकती है। इसलिए विचारों का अच्छा होना बहुत आवश्यक होता है, ऐसा हमारे शास्त्रों में कहा गया। अब आपको बता दूं कि इसके लक्षण क्या होते हैं, ये आरंभिक स्थिति में आपको कैसे पता चलता है। मित्रों, सबसे पहली बात आपको बता दूं, जब ये आएगा, Cholesterol की गड़बड़ होती है, तो सबसे पहली स्थिति बनती है कि हमारी कब्ज़ की स्थिति बन जाती है। मतलब कब्ज़ है, जैसे अभी थोड़ी देर पहले बताया था, यदि कॉन्स्टिपेशन है ना तो बॉडी में जहाँ टॉक्सिन्स बढ़ेंगे वहाँ इसकी शुरुआत हो जाती है कि भाई अब शरीर में गड़बड़ हो रही है। तो पहला जो Symptoms दिखाई देता है ना मित्रों, पेट साफ नहीं होता है तो आलस बढ़ने लग जाता है, काम करने का मन नहीं लगता। तो समझिए यहाँ से कहीं Cholesterol भी बढ़ सकता है, क्योंकि पेट साफ ना होने से सैकड़ों रोग होते हैं जिसमें एक Cholesterol भी है। उसके बाद मित्रों दूसरा जो संकेत है ना वो है बड़ा सा कि सांस फूलती है। अब हमने जैसा कि आपको बताया था एक बात कि हमारे जो पिट्यूटरी ग्लैंड से हमारे हार्मोन्स रिलीज होते हैं। अब आपको इसको एक बात और बता दूं, जब हमारी सांस ठीक से नहीं चलती है, सांस फूलती है, तो आप नोटिस करिए जब सांस फूलती है लोग ऐसे कैसे सांस लेते हैं, अक्सर ऐसे सांस लेते हैं। और तो आप नोटिस करिए ये मुंह से सांस चलती है। जब मुंह से सांस चलती है ना, इसमें एक समस्या बनती है, वो क्या बनती है कि हमारी जो पिट्यूटरी ग्लैंड से जो अमृत झड़ता है ना, उसको हमारी देशी भाषा में, वैसे वहाँ हार्मोन्स कहते हैं इंग्लिश में, और हमारी देशी भाषा में उसको अमृत कहा जाता है। अब मित्रों वहाँ से जो चीज़ें झड़ती हैं उसका एक दूसरा स्वरूप कफ भी है। कफ जो है ना वो उसी का स्वरूप है। अब कफ जब विकृत होता है तो हमारी नस नाड़ियों में जमता है, क्योंकि हमारी भारतीय भाषा में उसको कफ पित्तवात आपने सुना होगा, तीन कहे जाते हैं, कफ पित्तवात। तो जो कफ होता है ना वो हमारे यहाँ से झड़ता है। आपको डॉक्टर ने या कहीं आपको पता होगा कि कफ गले में बनता है, किसी को पता है कफ फेफड़ों में बनता है, पर यहाँ कफ नहीं बनता है, कफ हमारे ऊपर से आता है। यहाँ से आप देखिए ऐसे करिए तो आपको पता चलेगा ऊपर से कुछ आ रहा है, या जब आप रोते हो तो आपको साफ पता चलता है कि ऊपर से कुछ गिर रहा है, गले से नहीं आता, ऊपर से आता है। और फेफड़ों से ऊपर कुछ नहीं आएगा, वो जब खांसते हैं कुछ होता छींकते हैं तभी बाहर आता है, पर हाँ जब आप रोते हो तो जो आता है वो ऊपर से आता है। मित्रों वही कफ होता है। जब वो कफ होता है ना, यदि उसको नाक से चलने वाली सांस मिलती है तो उसको शुद्ध प्राणवायु मिलती है, और जब मुँह से चलने वाली सांस मिलती है तो दूषित वायु मिलती है। और वो जब हमारे शरीर के अंदर जाती है, क्योंकि वो सीधा हमारे जब उतरता है तो सीधा हमारे गले के माध्यम से पेट में जाता है, पर वो अपने फॉर्म में होता है। यदि अच्छे फॉर्म में है तो हमारे बॉडी को लुब्रिकेंट करता है, और ख़राब फॉर्म में है तो वो उसको दूषित कर देता है। यानी कि नाक से सांस चलेगी तो वो उसको अच्छा बनाएगा, और मुंह से सांस चलेगी तो उसको खराब कर देगा। तो ये इसकी सीधी सी स्थिति बनती है। तो नाक से सांस चलना बहुत ज़रूरी है, और नाक से सांस कैसे चले और पेट साफ के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक पूरी प्लेलिस्ट मिलेगी जिसको हमने स्वास्थ्य नियम नाम दिया। स्वास्थ्य नियम के वीडियो देखिए, वहाँ आपको पता चलेगा पानी कैसे पीना, कितना पीना, क्योंकि पानी पियेंगे, भोजन सही तरीके से सही समय पर खाएंगे तो आपका पेट साफ होगा। और नाक में तेल डालेंगे या घी डालेंगे, हमने डाल के दिखाया बाकायदा कि आपको कैसे डालना है, तो आपका नाक से सांस चलेगा, जो आपको ऑक्सीजन की कमी नहीं होने देगी, सांस फूलने नहीं देगा। उसके बाद जब सांस फूलती है ना मित्रों, उसके साथ ही दूसरी समस्या होती है कि सांस छोटी हो जाती है। तो आप देखिए कई बार आपकी सांस गले तक ही महसूस होती है। कुछ लोग ऐसे ऐसे फटाफट सांस लेते हैं तो उनकी सांस फेफड़ों तक पहुंच भी नहीं पाती है, और जो नाक से नहीं चलती तो बिल्कुल नहीं पहुंच पाती है। तो ये जो सांस है ना मित्रों, ये आपकी जो छोटी सांस है ये आपके बॉडी में आपके ऑक्सीजन को सही मात्रा में नहीं पहुंचने देती है, जिससे भी खून शुद्ध नहीं होता। कि जब फेफड़ों में ऑक्सीजन जाएगा ना तभी तो हार्ट को मिलेगा ना, नहीं तो हार्ट को मिलेगा कैसे, और हार्ट को मिलेगा नहीं तो क्या होगा, तो हार्ट काम ठीक से नहीं कर पाएगा, पंपिंग ठीक से नहीं कर पाएगा, तो ब्लड पूरी तरह से सर्कुलेट नहीं हो पाता है। क्योंकि मित्रों हार्ट जो हमारा है ना वो क्या काम करता है, आप इसको दूसरे तरीके से समझ लीजिए कि हार्ट जो है ना एक रेगुलेटर की तरह काम करता है बॉडी में। यदि हार्ट ठीक से पंपिंग करेगा तो हमारे पूरे शरीर को ब्लड सर्कुलेशन ठीक से मिलेगा, और नहीं करेगा तो नहीं मिलेगा। और हार्ट में जब फेफड़ों में ऑक्सीजन जाएगा ना तभी हार्ट जो ब्लड है वो सर, क्या शुद्ध होगा, तभी वो सर्कुलेट ठीक से हो पाएगा। तो ये आपको समझना पड़ेगा कि बहुत बड़ी समस्या है यदि आपकी सांस छोटी है और नाक से नहीं चल पा रही, क्योंकि मनुष्य की एक एक मिनट में चौदह सांसें, बारह से चौदह सांसें चलनी चाहिए, ऐसा आयुर्वेद कहता है। और आजकल के डॉक्टर मानते हैं भाई चौदह से सोलह सांसें चलनी चाहिए, तो दो सांसें उन्होंने बढ़ा ली हैं। पर जितनी आप सांसें बढ़ा लेंगे उतना ही जीवन छोटा हो जाता है, क्योंकि सांसें गिन के मिली हैं और छोटी सांस में गिनती जल्दी पूरी हो जाती है। उसके बाद जब आपका ब्लड सर्कुलेशन ठीक से नहीं होता, आरंभ होता है, तो अंगों में सुन्नपन आने लग जाता है। आप एक काम करिए, मेरे सामने भी वीडियो देख रहे हैं, मेरे साथ प्रैक्टिकल करके देखिए। आप खाली अपने हाथ को यहाँ से ऐसे करके पकड़ लीजिए, आपकी उंगलियों में अब ब्लड सर्कुलेशन नहीं हो रहा है, आप देखिए सुन्न होने लग गए हैं। तो वैसे ही जब आपका ब्लड सर्कुलेशन नहीं होता, कोई अंग दब जाता है, कोई नस दब जाती है, तो वहाँ फिर आपको सुन्नपन की स्थिति बन जाती है। और ये भी Cholesterol जमने का है, क्योंकि रास्ता छोटा हो गया तो ऐसी स्थिति बन जाती है कि आपको ये स्थिति बन जाती है कि भाई अब सुन्नपन का आभास हो रहा है और आपको लग रहा है कि झुनझुनी आ रही है, काम नहीं हो पा रहा है, एकदम हिलाना पड़ता है पर वो हिलते ही नहीं बना, क्योंकि कई बार लोग बैठते हैं ना, बैठ के उठते हैं तो उनके साथ ये समस्या हो जाती है। तो ये एक स्थिति बन जाती है इसमें। उसके बाद मित्रों थकान होती है, बीपी बढ़ने लग जाता है, क्योंकि जब सांस तेज हो गई है तो धीरे धीरे बीपी भी बढ़ने लग जाता है। तो ये इसकी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। उसके बाद मित्रों आँख के ऊपर आपने देखा होगा, आँख के ऊपर भी हो जाता है, कौनी के ऊपर भी हो जाता है। आपने देखा होगा पीला पीला कुछ जम जाता है, ऐसा लगता है ऊपर से नया मांस आ गया, हल्के पीले रंग का होता है जो यहाँ जम जाता है, किसी को कोहनी पे जम जाता है। तो ये जो है ना, ये क्या है, ये Cholesterol की निशानी है। यदि आपके शरीर में Cholesterol कम हो जाएगा तो ये अपने आप ठीक हो जाएंगे। आप इसका डायरेक्ट समाधान करने जाएंगे कभी नहीं हो, क्योंकि मैंने आंखों के ऊपर बहुत से लोगों को देखा है। तो इससे आप बचना चाहें तो हम आपको जो समाधान बता रहे हैं वो आपको करेंगे तो हो जाएगा। उसके बाद मित्रों कभी कभी किसी को देखने में समस्या होती है। जी हाँ, क्योंकि Cholesterol जब होता है ना मित्रों, तो ये आंखों के सामने जो हमारी रेटिना होती है या हमारी जो नस नाड़ियाँ होती है उसमें जब जम जाता है तो किसी किसी को देखने में इनकी दिखाई भी नहीं देता। और इसी का एक रूप मोतिया जो कैटरेक्ट कहते हैं ना, मोतियाबिंद जिसमें हो जाता, वो भी इसी की एक समस्या है। तो मित्रों इतने सारे प्रॉब्लम्स आपको बताते हैं कि भाई आपकी नसों में Cholesterol जमने का की शुरुआत होगी, इससे अपना बचाव करो। अब मित्रों बचाव के लिए आपको क्या करना है, मैंने आपको पहले ही बता दिया। नाक से सांस नहीं चल रही तो नाक से सांस चलनी चाहिए, उसके लिए आपको नाक में तेल डालना अनिवार्य है, ये विकल्प नहीं है। नाक में तेल डालने का कोई विकल्प नहीं है। यदि आप सोचते हो कोई केमिकल डाल लें या वो हम क्या भाप वगैरह ले लेंगे उससे खुल जाएगा, मित्रों उससे आपका यहाँ कुछ खुल जाता है, लेकिन आगे जो है ना जो जाम होता है, जो यही जो हिस्सा है ना यहाँ से और गले तक का जो हिस्सा आता है ना ऊपर का, उस हिस्से में कभी कुछ भी नहीं जाता है। उसमें जब आप तेल डालेंगे ना उसमें उसी से राहत मिलेगी, और डालने का तरीका यदि आप देख लेंगे तो और अच्छे से आपको हो जाएगा। अब आपको बता दूं, हार्ट की प्रॉब्लम है, कुछ भी प्रॉब्लम है, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं बहुत सारी प्लेलिस्ट दी हैं, उनको एक बार खुल के चेक करिएगा, आपको आपके रोगों अनुसार बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे, जिनके निर्देश टाइटल पढ़ेंगे आपको समझ में आ जाएगा। तो जिनके निर्देशों का पालन करके आप अपनी इस समस्या के अलावा और भी अनेकानेक समस्याओं का समाधान ले सकते हैं, कि हमने डिस्क्रिप्शन में सारे ऐसे वीडियो दिए हैं जो आपको संपूर्ण स्वस्थ बना सकते हैं, वो भी बिना किसी दवा के, क्योंकि रोगों के कारण स्वास्थ्य नियम, ये दो ऐसी प्लेलिस्ट हैं, डू एंड डोंट. रोगों के कारण का मतलब है डोंट, ये कभी नहीं करना, ये चीज़ें आपको छोड़ देनी है, और स्वास्थ्य नियम मतलब वो आपको करना है, पूरा का पूरा फॉलो करेंगे आप हंड्रेड परसेंट रिजल्ट पाएंगे। और उसके अलावा मित्रों कुछ व्यायाम भी आपको करने होंगे जो आपको वहाँ पता चल जाएंगे। और आगे हमने इंस्टाग्राम फेसबुक का लिंक दिया जहाँ बहुत सारे मोटिवेशनल थॉट्स देते हैं जो आपको जीवन जीने में, आपको स्वस्थ रहने में आपकी सहायता करते हैं। आप हमें वहाँ फॉलो भी कर सकते हो, क्योंकि कई बार कुछ लोग सोचते हैं कि भाई वीडियो पर प्रश्न करेंगे, कोई अपना देखेगा तो उसको कैसा लगेगा, हम नहीं बता सकते। तो आप इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी हमें प्रश्न कर सकते हो। और वीडियो डिस्क्रिप्शन में हमने व्हाट्सएप नंबर भी दिया है, नंबर हमने कंसल्टेंसी के लिए दिया, कंसल्टेंसी की फीस होती है, फीस आपकी समस्या के अनुसार होती है। तो आप कहीं भी हमें प्रश्न करिए, हम आपके प्रश्नों के उत्तर वीडियो पर भी देते हैं, इंस्टाग्राम फेसबुक और व्हाट्सएप पर भी देते हैं। आप कहीं भी प्रश्न कर सकते हैं, पर उत्तर साथ में करीब करीब समान मिलता है। अब एक ज़रूरी बात, आप हमें समय देते हो ना, वीडियो देखते हो, तो हमारी जानकारी आपके लिए कितनी उपयोगी है, आपको हमारी वीडियो देख के क्या लाभ, क्या हानियाँ हुई, कैसे हानियाँ हुई, क्योंकि आप जब हानि बताएंगे तो भी मैं आपको बता दूं कि आपने पालन करने में कहाँ गड़बड़ की है और लाभ हुआ वो भी बताइए, ताकि क्या है ना, आपके जैसे बहुत सारे लोग हैं जो दवाइयों के कारण भटक रहे हैं, दवाइयाँ खा के परेशान हो रहे हैं। तो आप पहले निर्देशों का पालन करिए, उसके बाद आप कमेंट करिए कि अब आपको कैसा लग रहा है, और वो कमेंट आपकी औरों को भी लाभकारी होती हैं, इसलिए कमेंट अवश्य करिएगा। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद, क्योंकि आपने पूरा वीडियो देखा है तो आपका धन्यवाद और वंदे मातरम।